ओके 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 बॉइस ये देखो क्या हुआ है जस्ट अभी अभी एक वीडियो आया है दुरुबराथी का मैं बाहर था रेस्टोरेंट पे कल में स्ट्रीम करने की सोच रहा था अभी ये वीडियो आ गया तो आपस लाइक ग्राइंडिंग चल रही है रचित भाई के वीडि जब के वीच में बहुत ज़दा पोकिंग चल रही थी और मेरा अंदाज़त था कि साइस दुरुपराथी निकालने वाला है वीडियो अनलवे शादव इस वीडियो को एक घंटे में 6 लाक लाइक सेंग ब्रो आर यू सीरियस इस अधिक ये तो बहुत ज़दा वड़ा वी करना बंद कर दे कवे के तरह यह रहा जवाब खतर नाक जॉट सौरस जिनके बारे में इतनी कंस्पिरिसी थी फिलाई जाती है इनके बीजेपी के साथ मैंने डारेक्ट लिंक्स दिखा लिए लेकिन एलविश ने जो लिंक बताया हर्श मंदर का मेरे साथ आप भी सुनकर जाएंगे कि कोई इस लेवल का बेवकूफ कैसे हो सकता है वैसे मुझे तो लगता है ये खुदी इतना बेवकूफ है क्योंकि इसने ये भी नहीं नोटिस किया कि ये वाला जो आदिलमन था जो मेरे फेस्बूक ग्रूप में था उसके नाम की स्पेलिंग अलग थी और इस इसमें गोबर के बने हुए उपले रखे जाते हैं अभी कुछ हफते पहले किसी दोस्त ने मुझे कहा कि Elvish Yadav ने मेरे उपर एक वीडियो बनाया मेरा क्या कहना है इस वीडियो को लेते है मैंने कहा भई क्या यार क्या उमीद करते हो बिठोडे के मूँसे उपले ही निक कि ये वीडियो बनाया है मुझे लग रहा है कि ये वीडियो बहुत अच्छा है अगर ये अच्छा है तब इस पितने जाजा लाइक आ रहे है क्योंकि Elvish Yadav का भी फैन फॉलिंग है भाई दो मिलियन व्यूस में 6 लाख लाइक इस क्रेजी भाई कोई मुझे कभी कुटा कहता है कोई कोक्रोच कहता है कोई कहता है कि मेरी वाइफ पाकिस्तानी है तो कोई मुझे बुली कहता है लेकिन इन सभी में से एलविश सही माईनों में इन बेवकूफों का सरदार है क्योंकि जितनी अनाफशनाब बात इसने अपने वीडियो में करीना मेरे बारे में जितने दुनिया भर के जूट इसने फिलाए है उतने शायद ही किसी ने फिलाए इसने मुझ पर जो वीडियो बनाई उसका कई सारे यूट्यूबर्स आलेड़ी काउंटर कर चुके है जिनोंने भगवा रंग पहन रगा वो चपरी है कि सब चपरी है ये जीतने विए सैफरन गमचा उड़ते है अरे लविस भाई धुरुबराठी ने ये कही नहीं कहा कि जो भगवा रंग पहनता है वो चपरी है बल्कि वो लोग जो भगवा रंग पहन के मस्जिद के सामने जाकर हाथों में तलवार लेके घूमते हैं वो लोग जो भगवा रंग पहन के राम का नाम खराब करते हैं वो छपरी है किसी भी चीज को यहां से वहां जोड़ दिया कभी बोला कुछ, दिखाया कुछ, कभी तो बोलना ही नहीं आया धंक से हर्शमंदार कहलो या फिर हर्शमंदर कहलो जो भी है अब इस बात का कोई प्रूफ अवेलिबल नहीं है कि हर्शमंदर और दुरूग राथी डिरेक्टली कनेक्टेड हैं लेकिन एक स्पेकुलेशन की अधार पे और एक कॉंस्पिरेसी थियोरी की अधार पे इस बात को इतने कॉन्फिटेंस से बता दिया जाता है जो वैक्ती गाली देता था वो वैक्ती ने इस वीडियो में गाली नहीं भी खुदी बोला नहीं दे पंगो क्यूं क्यूंकि इस बैक्ती ने सुधार आया उसको यह है पड़े लेखे यूटुवर्स का फरक जब छपरियों का सरदार गाली दिना बंद करता है इस वैक्ती के वीडियो की बज़े से तो फिर इसके जो गुलाम है वो क्यूं नहीं गाली दिना बंद करेंगे इतनी बेस्ती होने के बाद भी एलविश का मन नहीं बरा जबाद होना नहीं चलेगा तेलिख बाद ओप्र घ्य आपने बीन नोटिस किया होगा दोस्तों कि जो भी इंसान बीजेपी की आलोचना करता है यह बीजेपी वाले उसे अन्ती नैशनल गोशित करते फिरते हैं एल्विश ने भी यही किया, कि ये इंसान एंटी नेशनल, वो एंटी नेशनल, फलाना एंटी नेशनल, ढिमकाना एंटी नेशनल, अब किसी तरीके से इन सभी लोगों के दुरूव राठी से connection जोड़ दो, और इसे भी एंटी नेशनल गोशित कर दो, मैंने तो एंटी लिखते हैं कि इसने exactly क्या कहा था, इसने बात करी थी आदिल अमन नाम के एक आदमी की, साल 2020 के अंदर दुरूव राठी ने एक Facebook ग्रूप बनाया, जिसके अंदर वो admin थे, और इस ग्रूप के अंदर बहुत सारे लोग थे, उसके अंदर एक important चैरा था, जिसका नाम है साथ मेरा एक Facebook page भी है, सिर्फ धुरूवराठी नाम से, इस group को manage करने के लिए मैंने कुछ admins को चुना उन लोगों में से, जो मेरे Facebook page पर सबसे ज्यादा active लोग थे, कौनी लोग थे मैं नहीं जानता, मैंने सिर्फ इस basis पर इन लोगों Facebook group का admin बनाया, कि ये मेरे Facebook page पर सबस और extremist type के comments किये, जिने obviously मैं support नहीं करता, बाकी admins ने ओ comments मुझे दिखाए और मैंने फिर इसे admin की position से हटा दिया, अब logical सी बात है, मैं हमेशा नाथुराम गोटसे वाली ऐसी मानसिक्ता का विरोथ करता हूँ, लेकिन बाद में मैंने realize कि अगर इस तरीके से चलता रहा, इस घटना को लेकर एक scandal बनाने की कुशिश करता है, यह अपनी imaginary कहानिया बनाता है, कि आदिल और मैं तो जिगरी दोस्त है, अगर दुरू भाई ये वीडियो देख रहे हैं, तो भाई के चैरे में मुस्कुराट आगी होगी कि पुराने साती है, हम आद भी पार्टी में सात म काम करते थे, ओके, जब प्रधान मंत्री मोधी सडख चाब मवालियों को ट्विटर पर फॉलो करते हुए देखते हैं, तब तो ये गोधी इंफ्लूएंसर सारा लॉजिक लगा देते हैं, कि इसमें हमारे प्रधान मंत्री जी की क्या गल्ती, उन्हें क्या पता था कि ये एसी अबद्र भाशा का इस्तिमाल कर सकता है, यादा ने निखिल नाम का एक ट्विटर यूजर जिसने गर्फ से कहा था कि प्रधान मंत्री मोधी उसे फॉलो करते हैं, इसे किस तरीके से एक महिला पत्रकार की मौत पर जशन मनाया था, उनको गालिया दी थी, और प्लीज प्रधान मंत्री फॉलो कर रहे थे, इतना ही नहीं, प्रधान मंत्री मोधी ने तो अंकित जैन, सुरेश नक हुआ थे, जिंदर बग्गा जैसे कुछ हिंसक गाली बास टोल्स को अपने ओफिशल रेजिदेंस पर होस्ट भी किया था, क्या पहले चेक नहीं कर सकते थे कि य यहां नरेंदर मोधी उसे माला पहनाते हुए और उसके पैर छूते हुए दिख रहे हैं इस ट्वीट और इस फेस्बुक पोस्ट में प्रधान मंत्री मोधी गुर्मीत राम रहीम की प्रशंसा करते हुए दिख रहे हैं वही गुर्मीत राम रहीम जिसे murder और rape जैसे cases में दोशी पाया गया है। इस फोटो में हर्याना के पूर्व मुख्य मंत्री गुर्मीत राम रहीम के साथ बैठे हुए देख रहे है। अब आज तक कि ये headline देखिए। ये जो गले में बीजेपी का पट्टा डाले हुए और टीशेट पर मोधी लिखवाए हुए दिख रहा है। कि यह एक ISI Certified Party बच्चों कम से कम तीन शक्स इन 11 में से सीधा सीधा तरीके से भारत ये जनता पार्टी के साथ जुड़े है। ओनु माने सर इस फोटो में अनुराग ठाकुर के साथ, यहां लेट अरुन जेटली के साथ और यहां ओम मिनिस्टर अमित्शा के साथ। इस फोटो में प्रधान मंत्री मोधिपूर, बीजेपी सांसत, प्रग्या ठाकुर के साथ दिख रहे हैं जो 2008 के माले गाओं बॉम ब्लास्ट की एक अग्यूज है। बीजेपी नेताओं के एक्स्टीमिस्ट टेंडेंसीज में डारेक्ट इंवॉल्मेंट या इंडारेक्ट एस्सोसियेशन के ये सब एक्जाम्पल सुबस्ट ट्रेलर हैं। अगर मैं पूरी लिस्ट बनाने लग जाओं तो यहां तीन गंटे की फिल्म बन जाएगे। इनोसाइड की बात करता है। क्या एलविश में हिम्मत है इन सब केसिस पर बोलने की। तुझे पक्का पता है तो इस वीडियो को देख रहा होगा सीधा तुझसे बोलना चाहूंगा। अगर तुझ में एक परसेंट भी हिम्मत है तो बीजेपी से काउंटर मांग कर दिखा लगा। काँंटर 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 यह जो काँं काँंटर करे जा रहा था न मेरे साथ बीजेपी के साथ करके दिखा। पता है तेरे जैसे सत्ता के चाटुकार पूरी जिंद की ऐसी हिम्मत नहीं जुटा पाएंगे। मेरे खिलाब बोलना असान है क्योंकि पता है सरकार पीछे से कुछ कहेगी नहीं और बड़े यूट्यूबर को टार्गेट करके व्यूज मिलेंगे, कॉंटरुवर्सी होईगी, पॉब्लिसिटी मिलेंगी, पता है तुछ जैसे गोधी यूट्यूबर्स की सबसे बड़ी यूट्यूबर्स करियर माइगाड ब्रो डिड़ बैट तुकॉरा भाई यार उस दिन में इस्ट्रीम में भी वोला था ब्रो इस भाई दुरूब किसी को भी नहीं छोड़ रहा यार दुरूब एक्चली इस ओन न्यू एरा अधिस पॉंट भाई दुरूब भाई एक्चल अधिस्टा है कॉंट्रोवर्सी जो करता है सिर्फ वीउस के लिए करता है पैसे के लिए करता है असलियत में यूट्यूब पर अगर एक लॉंग टर्म करियर बनाना है तो उसके लिए ओडियंस को कुछ जैनुएन वैल्यू देनी पड़ेगी यह चीज मैंने अपने यूटूब कोर्स का तुम्हें पूरा हर एक चीज बहुत सिंपली बता जयता हूं है दुरुप भाई मोसली में इक्स वीडियो जो की बहुत ही चलने वाले होते हैं ठीक है ना इफ्यूप भाई की कोई सी वीडियो इस वीडियो इस वीडियो आर आउनली तिंग जो की यूटूब का इजियाइस भी होता है ग्रो करने का में वीडियो और ट्रेंडिंग टॉपिक बट अच्छे से बनाओ यूट वर बार विडियो जब तुम बार वर वीडियो जब चार बार वार वकवास वीडियो बनाओगे पांच वीडिल्शी नशिग जाओगे सं़िज करें भाई तो अगर तुम्हें कोई सीख सकते हो तो हाउ तू में एंगेजिंग वीडियोज। दो भाई की वीडियोज काफी दाइगेजिंग होती है कर लें तेरे लिए एक स्पेशल डिसकाउट भी दे रहे तो यूपन कोड यूज़ कर लिविश 40, 40% off में एक इस आधे गंटे के कोर्स में मैंने सब कुछ सिखाया है कि फिल्मिंग कैसे करनी है, इडिटिंग कैसे करनी है, इस करी जाती है, इस करियर से पैसे कैसे कमाई जा सकते हैं इना गैंबलिंग और बेटिंग की अप्स को करनी की जरूवत में है, इस में कि 20 मिलियन व्यूज 10 मिलियन व्यूज पर वीडियो और इनके वीडियो का प्रोडक्शन बहुत जदा कम है, अब इस तुम्हें एक दूसरी कैटेगरी में अपना चैनल बनाना चाहते हो, ठीके ना, बहां पर तुम्हारा प्रोडक्शन बह वीडियो को एडिट करने में, अगर तुम्हारे वीडियो पे पांचे लाग व्यूज आ रही है, तव और अरनिंग अराव 15-16 अजार रुपे, जिसमें से पांचे हजार रुपे तुम्हें एडिटर को देने पड़ेंगे, तो इस रियली हाइड, यूज रियली हाइड, Dream 11 वी एक तरीके का भाई वही एप में आता है, वो भी fantasy एप ही है, ठीक है, तो this is the thing, अब आगे जाके इंडिया में, betting and gambling app बहुत दा कॉमन हो जाएंगे, समझे बठा, ट्रॉस्टर एप को ही प्रमोट करो, you get the point, there's a lot of apps, there's a lot of things, लिकिन स्रिफ पॉसर ट्रॉस्टर एप् जो कि हर को यूज करता है, जो ट्रस्ट वर्ती है और जो लीगल है इंडिया में, जो इंडिया को टेक्स पगेरा देते हैं, वही प्रमोट करो, या, यह भी तेरे लिए सीखना बहुत जरूरी है, क्योंकि जो अभी तेरा business model है, कि controversy करके views इखटे करो, और फिर in gambling apps को प्रम यूट्यूब चैनल कैसे बनाना है, अब दोस्तों वैसे मुझे पता नहीं Elvish यादत में कितनी skills हैं, तो इसका तो छोड़ो, लेकिन अगर आपको interest है, तो आप जरूर Elvish 40 coupon code यूज कर सकते हो जाते हैं, मेरा बहुत अदा मन कर रहा है कि मैं Elvish 5 का YouTube course लूँ और सीखू, एंद देखू कि उन्होंने कोर्स में क्या-क्या बताया है, तो सी if it's actually valid or not, जितने भी लोगों ने कोर्स लिया है, उन्हें ये बेहद यूसफुल लगा है, और पिछले 10 सालों में YouTube के करीर है, मैंने जो भी कुछ सिखा है, मैंने आपको इसमें सिखा है, मैंने आपको इसम सरकार किरा लेगे लेगे, ये George Soros वाला प्रोपेगेंडा आपने जरूर WhatsApp University पर कभी न कभी देखा होगा, इसमें Illuminati, New World Order, पाकिस्तान, चायना, अमेरिका, वाम पंति, JNU, टूलकिट गैंग, खान मार्किट गैंग, कॉंग्रेस बगेरा, इन सब की साथ में बात करी जात करके देखते हैं कि कौन है ये George Soros, George Soros एक Hungarian American billionaire है और वे एक investor, hedge fund manager, short seller और philanthropist है, बहुत सारे बड़े बड़े शब्द है, मैं जानता हूँ Elvish को हजब नहीं होएंगे, तो उसने सीधा WhatsApp खोला और देखा कि WhatsApp पर जो लिखा है वो बता दिता हूँ, 1992 में इन्होंने अपनी short selling से Bank of England को हिला दिया था, एक billion dollar का profit कमाया था, 1997 में इन्होंने Thailand और Malaysia की currencies को shot कर दिया था, जिसकी वज़े से एक financial crisis देखने को मिली थी, उसी साल इन्होंने The Atlantic में एक article लिखा था, जिसमें इन्होंने कहा कि वैसे तो मैंने financial markets में छप पर फाड कमाई की है, लेकिन अब मुझे लगता है कि लेसे fair capitalism, यानि जहां कोई regulations ना हो, ऐसा capitalism एक खत्रा है open society के लिए, open society का मतलब है कि ऐसी दुनिया जहां democratic governance हो, freedom of expression हो और individual rights के लिए respect की जाए, ऐसी society बनाने के लिए, इन्होंने दुनिया के 100 देशों में अपनी open society foundation बनाई, इस open society foundation ने इंडिया में अपने कदम रखे साल 1999 में, जब आतल विहारी वाजपाई हमारे देश के प्रधान मंत्री थे, initially ये Indian institutions में study और research के लिए students को fellowships और scholarships देते थे, ये सिरफ साल 2014 में ही था कि इन्होंने अपना India specific grant making program शुरू किये, इसके तहत इन्होंने अलग-अलग sectors में काम करने वाली local organizations को support किया, जैसे जैसे कि psychosocial disabilities वाले लोगों के लिए community living, public services, rights को strengthen करना, justice system reforms, medicine access, इनके social impact investments ने दो ventures को fund किया है, neo growth और capital float, इन दोनों ventures ने इंडिया के 40,000 से ज़्यादा छोटे businesses को 300 million dollar की affordable financing दी है, जैसे कि 2017 का ये news article देखिए, capital float financial year 2018 में 5,000 करोड के loans disperse करेगी small और micro businesses को, 2022 में capital float का नाम हो गया Axio, थोड़ा और google करोगे तो पता चलेगा कि इस company के founders कौन है, गौरव हिंदुजा और शशांक रिश्य श्रिंग, जिनोंने Stanford University से अपनी MBA की है, और गौरव हिंदुजा के बारे में अगर आप google करोगे तो इनका twitter account सामने आएगा, जिसमें इनके verified followers मे आप देख सकते हो, BJP के नेता कपिल मिश्रा, फिर शशांक का नाम google करो, शशांक की शादी के बारे में ये news article सामने आएगा, देखिये यहां कौन guest आये थे इस शादी को attend करने, मुकेश अमबानी की मदर कोकिला वेन अमबानी, BJP नेता लाल कृष्ण अडवानी और BJP ने Indian Express की एक investigation से बता चला कि George Soros की Open Society Foundation के worldwide 68 ऐसे projects हैं जिनकी funding होती है UN Democracy Fund से, और India इस United Nations Democracy Fund में fourth highest contributor है, इसका मतलब समझ रहो दोस्तो, indirectly George Soros की funding करती है Modi सरकार, इन्ही George Soros ने China के Xi Jinping के बारे में कहा कि China के President Open Societies के लिए सबसे खतरनाख opponent है, इन्होंने international community को ये कहा है कि China की high-tech companies इस पर crackdown किया जाए, इन्होंने China के Belt and Road Initiative की भी सक्त आलोचना की थी, इतना ही नहीं, 2017 में पाकिस्तान ने Open Society Foundation की पाकिस्तान ब्रांच को बंद करने का आदेश दिया था, तो जिस George Soros को ये लोग villain बनाने की कोशिश करते हैं, वो तो openly China और पाकिस्तान के खिलाव बोलते है इतना ही नहीं, इन्होंने America में racism को ख़तम करने के लिए भी efforts किया है, इन्होंने income inequality के खिलाव भी अवाज उठाई है, कुछ और अमीर लोगों के साथ मिलकर इन्होंने American government को एक letter भी लिखा था जिसमें कहा कि middle class और गरीब लोगों के बजाए, अमीरों से tax वसूला जाए, इन्होंने कहा कि हमारे जैसे अमीर लोग जिनके पास 50 million dollar से भी ज्यादा पैसा है, इनके उपर 2-3% का wealth tax लगाया जाना चाहिए, तो overall आप देख सकते हैं कि George Soros चायना के openly खिलाव बोलते हैं, पाकिस्तान को इनसे तकलीफ है, अमेरिका में racism और income inequality का ये विरोध करते हैं, Unregulated Capitalism के खत्रों पर ये बात करते हैं, इंडिया में students को fellowship दी है इन्होंने, farmers को पैसा दिया है इनकी organization ने, 40,000 से ज्यादा small businesses को easy loans प्रवाइड करवाये हैं, Freshworks जैसे इंडिया की कई startups में इनकी investment है, और Indian government United Nations के Democratic Fund में donate करती है, जहां से इनके worldwide projects को पैसा मिलता है, यहां तक स नरेंदर मोदी के खिलाफ भी बोला, प्रधान मंत्री मोदी और गौतम अडानी के alleged नाजाय सम्बंधों के बारे में इन्होंने बात की, इन्होंने कहा कि नरेंदर मोदी को अडानी क्राइसिस पर सवालों के जवाब देने होंगे, ताकि foreign investors का विश्वास ना दगमगा, और आप तो जानते ही हो कि गोदी ईको सिस्टम के हिजाब से मोदी भारत है और भारत मोदी है इन लोगों के लिए, इसलिए कोई भी प्रधान मंत्री मोदी की अलोचना करे, इन लोगों का गांग उसे बहुरत विरोधी डिक्लेर कर देता है, फिर चाहे वो रियाना हो, भ पोदी मीडिया पर घूम रहा प्रॉपगेंडा है लेकिन एलविश की बेवकूफी तो इससे भी ज्यादा कमाल की है एलविश कहता है कि जॉड्सौरस को राहूल गांधी की आंटी जानती है इसलिए वो आंटी हमारे देश के लिए खत्रा है जो हमारे जॉड्सौरस है वो हमारे रहांधी गांधी जी की आंटी फॉरी नहरू के बहुत ही करीबी दोस्ते है गूगल पर सर्च करो तो पता चलेगा कि 2017 में और इनका दिहान थो चुका है जहां से जॉड्सौरस भी है जॉड्सौरस की तरह वो भी जूइश थी जब इंडिया में उनकी लव मैरिज होई तो उन्होंने अपना नाम कर लिया था शोभा नहरू इस 2009 के आर्टिकल की हेडिंग है मिस्टर सोरोस एक पुरानी दोस्त से मिलने गए लेकिन 14 साल बाद 18 फरवरी 2023 में इसी को दो गोधी वेबसाइट्स पब्लिश करती हैं और कहती है खुलासा खुलासा जानिये बड़ा खुलासा है 14 साल पुराने आर्टिकल को दिखा कर ये लोग नया खुलासा कहते हैं वैसे तो 2013 का ये आर्टिकल है जहां लिखा है प्रदान मंतरी की बेटी को माना वधिकार कानून में जबरदस्त काम करने के लिए सम्मानित किया गया उनकी रिपोर्ट का नाम था Globalizing Torture, CIA Secret Torture and Extraordinary Rendition यहां उन्होंने 136 लोगों के बारे में बताया है जिन्हें Terror Suspects बनाकर 54 देशों की जेलों में Detain किया गया, Torture किया गया और यहां पर यह भी बताया गया है कि वो Open Society Justice Initiative के साथ काम कर रही है जिन्होंने इस रिपोर्ट को Publish भी किया है लेकिन इसके साथ साल बाद Godi Media website इसे भी छापकर कहती है यह देखो नया खुलासा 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 लेकिन latest information अगर पता करने की कोशिश करी होती तो अब यह Open Society Foundation में काम कर भी नहीं रही है अब यह Stanford University में Law की Professor है इसके बाद Elvish बात करता है हर्ष मंदर की अब यह पहली बात तो जो भी नहीं होता है हर्ष मंदर है उनका नाम कल को तेरे नाम को भी ऐसे करके कोई बोले कि Elvish कहलो या Elvish कहलो जो भी है ऐसे नहीं होता दूसरा आइए गूगल करते हैं कि अब यह कौन है हर्ष मंदर एक former IAS officer है जो छे districts में district head रहे है इन्होंने गुजरात दंगो के विरोध में voluntary retirement ली थी इन्होंने 24 किताबे लिखी है इतनी किताबे Elvish अपने 7 जन्मों में भी नहीं पड़ पाया है पिछले 10 सालों में दैनिक भासकर, हिंदूस्तान टाइम्स, दहिंदू, इंडियन एक्स्प्रेस, स्क्रोल, लाइवमेंट, NDTV, बिजनस स्टैनिट, आर्टिकल 14 जैसे अख़बारों और न्यूस पोर्टल्स के लिए एक कॉलम भी लिखे है शाम वेनेगल की फिल्म, समर इनकी लिखी हुई दो कहानियों पर बेस्ट है इन्होंने बहुत से कॉलिज उनिवर्सिटीज में लेक्चर लिये हैं जैसे कि IIM, एहंदबाद, नाल से उनिवर्सिटी ओफ लॉव, MIT, बॉस्टन, उनिवर्सिटी ओफ कैलिफोर्मिया, इंस्टिट ओव डेवलप्मेंट स्टडीज 2010 से 2012 तक ये UPA सरकार द्वारा बनाये गए National Advisory Council के मेंबर थे कई important bills draft करने में इनका योगदान रहा है जैसे कि Right to Information, Right to Education, Food Security Bill, Child Labor Abolition इन्होंने lynching के विरोध में कारवाय मोहपत कैम्पेन चलाया और इन्हें इनके काम के लिए बहुत सारे awards मिले हैं जैसे कि M.A. Thomas National Human Rights Award 2002, Christy Harmony Award 2012 या Quiet Minute Award 2020 लेकिन इस अनपड बेवकूफ एल्विश के अनुसार ये भी anti-national है आप पुछोगे क्यूं? क्यूंकि इन्होंने George Soros की Open Society Foundation के साथ काम किया है बाई मतब बिना सरपेर के जो मन में बखवास आए बोल डालो अब सबसे interesting बात है कि इन सबसे मेरा क्या relation है आज तक असलियत में दोस्तों मैं हर्श मंदर से कभी मिला नहीं ना मेरी उनसे आज तक कभी बात हो इनका नाम मैंने पहली बार एल्विश के वीडियो से ही सुना और जो भी ये information मैंने आपको निकाल कर दी इसका वीडियो देखने के बाद Google करके रिसर्च करके आपको दिखाई लेकिन एल्विश ने जो लिंक बताया हर्श मंदर का मेरे साथ आप भी सुनकर चौंक जाएंगे कि कोई इस लेवल का बेवकूफ कैसे हो सकता है एल्विश ने कहा कि मैंने CA और मनीपूर पर जो वीडियो बनाया वो मैंने हर्श मंदर के ट्वीट देखकर बनाया चार अगस्ते 2023 को हर्श मंदर ट्वीट करते हैं मनीपूर दंगो के उपर और ठीक दो दिन बाद हमारे दुरूबाई की वीडियो आ जाती है यह ट्वीट और वीडियो की टाइमिंग तो ऐसे दिखा रहा है जैसे कि बहुत बड़ा जासूस बन गया हो लेकिन यहां पर भी इसने गलती करी 14 दिसंबर 2019 को हर्श मंदार CAA और NRC के ऊपर एक ट्वीट करता है और ठीक तीन दिन बाद यानि की 17 दिसंबर 2019 को हमारे दुरू भाई एस पर दटूल के ट वीडियो बनाते हैं उसके अंदर CAA का जिकर होता है असलियत में यह मेरा दूसरा वीडियो था CAA NRC के उपर इससे पांच दिन पहले 12 दिसंबर को मैंने पहला वीडियो अपलोड किया था टोटल में तीन वीडियो मैंने बनाये थे तीनों वीडियो आज के दिन भी यूट्यूब पर अपलोडिड हैं आप जाके इन तीनों में से इनके टाइम स्टैम्स देख सकते हो कि कभी ने अपलोड किया गया तो पहली बात तो ये प्रूफ ही गलत है और अगर ये सच भी होता तो इस तरीके से कनेक्शन दिखाना एक बहुत ही अजीव गरीब चीज है देश में कोई भी टॉपिक न्यूज में आता है तो आफकोर्स जो टॉप यूट्यूबर्स हैं उस पर वीडियो बनाएंगे मैं वीडियो बनाऊंगा उस चीज पर दिसेंबर 2019 में न्यूज चैनल्स पर सोशल मेडिया पर इसकी बहुत चर्चा चल रही थी तो मैंने वीडियो बनाया मेरे साथ साथ लाखो लोगों ने इस पर ट्वीट किये फेस्बूक पर पोस्स किये सेम चीज मनीपूर के लिए भी कही जा सकती है जब मनीपूर का इशू चल रहा था तो मैंने उस पर वीडियो बनाया अब लाखो लोगों के ट्वीट्स में से किसी एक इनसान को पगड़ लेना और कहना कि देखो इस इनसान के ट्वीट के बाद मैंने अपना वीडियो बनाया भाई क्या लौजिक है यार यह और मनीपूर पर वो वीडियो बनाने का ख्याल मुझे इसलिए आया क्योंकि मनीपूर की ट्रैजिक क्लैशिस में उन दो औरतों के वीडियो ने हर एक इंसान की आत्मा को जग जोड दिया था हर एक इंसान जिसकी जमीर मरी नहीं होई थी, जिसकी आत्मा बिकी नहीं होई थी उसने इस टॉपिक की बात करी है लेकिन Elvish जैसे सत्ता के चाटुकार का मूँ बिलकुल बन था मनिपूर जैसे इस उपर और फिर कहता है कि मैं तो बड़ा नैशनलिस्ट हूँ कुछ शर्म आती है तुझे या नहीं रिसेंटली तुझे नीट एक्जाम के बारे में पूछा गया तो तेरे मूँ में छाले पड़ गया दाथ दिखा कर हसने लगा और तू चाता है कि बाकी लोग भी तेरी तरह किसी सोशियो पोलिटिकल इस पर बोले ही ना कुछ क्या तू अपने फैंस और व्यूर्स को बिल्कुली बेवकूफ मानता है कि कुछ भी बचकाना बात वो हजम कर लेंगे तेरी एलविश को या अंदेशा तो जरूर था कि ऐसी बचकाना बातों पर लोग यकीन नहीं करेंगे इसलिए एक और पैंतरा खेला इसमें हर्ष मंदर के साथ मेरा कनेक्शन जोडने की कोशिश में ये आदिल अमन को बीच में ले आया कहने लगा कि आदिल अमन एक्चुली में अब जर्मनी में रहता है और हर्ष मंदर के साथ काम करता है इसके लिए इसने एक फेस्बूक प्रोफाइल दिखाई पीछे प्रूफ के तौर पर और जानते हो क्या दोस्तों ये किसी और आदिल अमन की फेस्बूक प्रोफाइल थी लिटरली यहाँ पर दो अलग-अलग इंसानों की बात करी जा रही थी या तो ये खुद इतना बेवकूफ है कि इसने चेक भी नहीं किया यहाँ पर किसका फेस्बूक प्रोफाइल दिखा रहा है या फिर ये सही माइनों में अपने वियोर्स को बेवकूफ समझता है वैसे मुझे तो लगता ये खुद ही इतना बेवकूफ है क्योंकि इसने ये भी नहीं नोटिस किया कि ये वाला जो आदिल अमन था जो मेरे फेस्बूक ग्रूप में था उसके नाम की स्पेलिंग अलग थी और इस वाले आदिल अमन की नाम की स्पेलिंग अलग है अलविश जो अभी जमानत से बाहर है उसके यूट्यूब पर 15 मिलियन सब्सक्राइबर्स है और इंस्टाग्राम पर 16 मिलियन फॉलोर्स मैं एक रिसर्चर हूँ और उनिवर्सिटी ओव ग्योटिंगन में मास्टर्स कर रहा हूँ मेरा किसी भी राजनेति पार्टी या उनके स्टूडेंट विंग से कोई भी एफिलेशन नहीं है जैसा कि एलविश ने अपने वीडियो में दावा किया वीडियो से ही यह क्लियर है कि एलविश ने जिस कॉमेंट की बात की है वो मैंने नहीं किया और मेरी Facebook profile का इस्तिमाल किया गया मेरे former employer हर्ष मंदर और धुर्राटी के बीच link दिखाने के लिए इस जान पूछ कर की गई defamation, misrepresentation की वज़े से Elvish के followers ने गालियों वाले messages मेरे Facebook इंबोक्स में भर दिये मुझे और मेरे परिवार को चोट पहुचाने की धमकिया दी है Twitter पर भी मैंने देखा कि इस misinformation की वज़े से मेरी गिरफतारी की demand करने लगे हैं लोग अबे बेवकूफ Elvish तेरी वज़े से कोई निर्दोश आदमी को वाँ गालिया मिल रही है शर्म आती है कि नहीं तुझे उसका actually में किसी की life पर असर पड़ता है और लेडी तेरे उपर इतने सारे court cases जल रहे हैं जमानत पर तु बहार है और फिर वीडियो में ऐसी आकर बखवास करता है कि और तेरे उपर court cases आ जाए एलविश ने अपने वीडियो में कहा कि कोई भी आर्टिकल फार्टिकल दिखा कर किसी को भी कुछ भी साबित किया जा सकते मालो कैमरा मैंने मुझे इसको गलेश साबित करना है मैं भाई कर दूँँँगा और यही चीज exactly एलविश ने अपने वीडियो में करी मैं पूछना चाहूँगा जरा अपनी ओडियन्स को बता दे यह सब जो तुने किया सिरफ व्यूस और पैसे के लिए किया या फिर उपर से कोई पेभी कर रहा था तुझे अर्श मंदर की बात करते हुए इसने एक आर्टिकल दिखाया, एक लाइन को अंडरलाइन कर दिया कि मेरे माता पिता, तांजेनीया में ब्रिटिश पुलिस के लिए काम करते थे अब इस आर्टिकल को देखो, यहां तो मंदर की वज़ाय सिंघ लिखा है इस आर्टिकल की ये लाइन को मैंने गूगल पर सर्च किया डबल कोट्स के साथ तो ये वाला आर्टिकल सामने आया ये एक इंटर्व्यू था कैप्टन हर्मंदर सिंग के साथ जो की एक बहादूर आफिसर थे इनका जन्च साल 1926 तांजेनिया में हुआ था और जब वो सिर् 33 साल के थे यानि कि 1959 में चाइना ने टिबिट पर अटैक कर दिया था उस समय कैप्टन हर्मंदर सिंग ने दलाई लामा को बचा कर भारत लाने में एक एहम भूमिका निभाई थी पद्म अवोर्ड्स की सरकारी वेबसाइट पर हम देख सकते हैं कि इने 1960 में पद्म श्री स सम्मानित किया गया अब एलविश और कुछ नहीं तो कम से कम ऐसे बहादूर ओफिसर का तो सम्मान कर लेता माना कि तो अनपड़ टाइप का है लेकिन क्या इतना भी पढ़ना नहीं आता कि हर्ष मंदर और हर्मंदर सिंग में डिफ्रेंशियेट कर सके और वैसे मैं आपको सिंग के खिलाफ जो तुने जूट फिलाया है वो भी केस कर सकती है तेरे उपर और तो और मैं भी केस कर सकता हूं तेरे उपर डिफेमेशन का मेरे लॉयर ने का कि जो भी तुने बखवास करी इस वीडियो में वो सीधे तोर पर क्रिमिनल डिफेमेशन का केस बनता है अगर अगर ये सारे और केसिस कल को तेरे उपर हो गए तो फिर विक्टम कार्ड मत खेली हो मैंने पहली वोरन किया था इस वीडियो में जितने फाल्तू के फरजी लिंक्स एलविश ने मेरे बनाने की कुशिश करी और लोगों के साथ उससे सीधा कनेक्शन मैं इसका बना सकता हूँ एलविश ने अपने एक वीडियो में अखिलेश यादव को सपोर्ट दिखाया था अखिलेश यादव की एलाइनस पार्टनर कौन है राहुल गांदी तो अगर ये राहुल गांदी को देश द्रोही ठहरा रहा था वहाँ पर अपने वीडियो में तो ये खुद भी देश द्रोही हुआ और दूसरी तरफ बीजेपी से भी तेरे इतने ही लिंक्स हैं इतने सारे पॉलिटिशन के साथ जाकर तुन्हें फोटो की चाही है शो आफ किया है अपना सपोर्ट जताने की कुशिश करी है तो चाही इस तरफ से वो चाही उस तरफ से तेरे भी फाल्तू के कैसे कनेक्शन सी बनाय जा सकते हैं और तुझे भी एंटी नैशनल गोषट किया जा सकता है मैंने तो एंटिनेशनल गोसित कर दिया आप देगो, NIA ने पकल लिया Elvish तेरी जितने भी जूट पकले हैं मैंने अभी तक सिरफ 5-6 मिनिट के वीडियो के सेक्शन में पकले हैं अभी तो और जूट पकलने बाकी है पकल लिया कभी तुने कहा कि मैं कोई फरजी कोहन प्रमूट करता हूँ कभी तुने कहा कि मेरा आम आदमी पार्टी के साथ लिंक है जो तुने गंद की फैलाई है इसको साफ करने में एक और वीडियो लगेगा आगे के एक वीडियो में दोस्तों बाकी सारे आरोपो को भी डीटेल में समझेंगे और इस एलविश यादफ की असली परसनालिटी को भी पकलेंगे इतने एलविश थोड़ा इंट्रोस्पेक्ट कर अंकल आंटी से जाकर बात कर उन्हें वीडियो दिखा उन्हें भी बता कि कितने और कोर्ट केसिज अब तेरे उपर किये जा सकते हैं और हाँ विक्टम काड मत खेलना मुझे नहीं चाहिए कि तू दुबारा से जाकर किसी न्यूस चैल पर रोना दोना कर नाइस वीडियो काफी अच्छी से रीप्लाइ किया रीप्लाइ किया रीप्लाइ किया रीप्लाइ किया राइक गड़ बन